अंधेरा कहाँ है? अंधेरा बस वही है जहाँ प्रकाश का अभाव है। अंधेरे का स्वयं में कोई अस्तित्व नहीं, प्रकाश का अभाव ही अंधेरा है। और अंधेरा है तो केवल अंधेरा है। अमावस की रात में, अंधेरी रात में, बादलों से भरी घोर अंधेरी रात में अकेले चलता हुआ व्यक्ति, अकेले चलता हुआ व्यक्ति सामने सूखे पेड़ को, ठूंठ को भूत समझ लेता है कि भूत खड़ा है। अंधेरा है तो केवल अंधेरा है, ऐसा नहीं है। जहां अंधेरा है, जहां अज्ञान है, जहां मिथ्या ज्ञान है, वहां केवल अंधेरा नहीं है, वहां झूठ है, वहां असत्य है, वहां डर है, वहां भय है, वहां भ्रांतियां हैं, वहां अज्ञानता है। केवल अंधेरा नहीं है, वहां भय है, वहां भ्रांति है, वहां अज्ञान है, वहां झूठ है, वहां असत्य है, केवल अंधेरा नहीं है। जीवन में आध्यात्मिक ज्ञान के प्रकाश की आवश्यकता नहीं, अनिवार्यता है। ब्रह्म विद्या vihangam yoga के ज्ञान के प्रकाश की अनिवार्यता है। Sadguru के अनुभव swarveda की अनिवार्यता है, जिसके आलोक में, जिसके प्रकाश में हम सबका जीवन सदैव अंधेरे को छांटता रहता है और प्रकाश के साथ आगे बढ़ता है। प्रकाश के साथ रहना हमें अच्छा लगता है, ज्ञान और विज्ञान के साथ रहना हमें अच्छा लगता है। ऋषियों ने कहा, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्योर्मा मृतम गमय, असतो मा सद्गमय। असत्य से सत्य की तरफ बढ़ें, असत्य से सत्य की तरफ बढ़ें।
मृत्यु से अमरत्व की तरफ बढ़े, अंधेरे से प्रकाश की तरफ बढ़े, क्योंकि रात बहुत काली है, अमावस की रात है, बादलों से भरी घोर अंधेरी रात है। कौन हूं मैं, कौन हूं मैं, कहां से आया, कौन हूं मैं, कहां से आया, क्या कर रहा और जाना कहां है। प्रकाश का पथ यही है जो निरंतर श्रेष्ठ विचारों के साथ अपने जीवन को आगे बढ़ाता है। आत्मा अनादिकाल से, आत्मा अनादिकाल से शुभाशुभ कर्मों को करता हुआ इस संसार सागर में है। एक साधक यही विचार करता है। क्या विचार करता है? यही सोचता है, अनंत अनंत जन्म और जीवनों से, अनंत अनंत जन्म और जीवनों से नाना प्रकार के सुखों को भोगा है, नाना प्रकार के दुखों को भोगा है, नाना प्रकार के सुखों को, दुखों को, भोगों को, पदार्थों को, संबंधों को भोगते चले आ रहे हैं। अनंत अनंत जन्म और जीवनों से नाना प्रकार के सुखों को, दुखों को, भोगों को, पदार्थों को, संबंधों को भोगते चले आ रहे हैं। जैसे नदी में, नदी में लकड़ी का टुकड़ा बहता जा रहा है, कहाँ जाएगा? यह टुकड़ा नदी में बहता जा रहा है। अनादिकाल से आत्मा शुभाशुभ कर्मों को करता हुआ इस संसार सागर में अनादिकाल से। मन माया मरती नहीं, नहीं वासना नाश, यह शरीर मरी मरी गया, यह शरीर मरी मरी गया, कर माया मन नाश। अनादिकाल से आत्मा इस संसार सागर में है।
नाना प्रकार के सुखों को, दुखों को, भोगों को, पदार्थों को, संबंधों को, मैं, तू, यह, वह, मेरा, तेरा, अनादिकाल से, अनादिकाल से आत्मा इस संसार सागर में, संसार के संबंधों पदार्थों में जकड़ी हो जैसे कर्मन की, अज्ञान की, जड़ चेतन की ग्रंथि एक, एक गांठ है, एक रस्सी से बांधा है, नाना प्रकार की रस्सियों से बांधा हुआ है, बांधा हुआ है। एक साधक यही विचार करता है, अनंत अनंत जन्म और जीवनों से नाना प्रकार के सुखों को, दुखों को, भोगों को, पदार्थों को, संबंधों को भोगते चला आ रहा हूँ। यह जो मेरा वर्तमान जीवन है, यह जो मेरा वर्तमान जीवन है, केवल शरीर और संसार में व्यतीत नहीं हो सकता, बल्कि मेरे जीवन का आध्यात्मिक निर्माण होगा, मेरे जीवन का आध्यात्मिक निर्माण होगा। वो लक्ष्य के साथ चलता है, वो प्रकाश के साथ चलता है। दिए से दिया जलाएं, दिए से दिया जलाएं, चलो चलो दीप वहां जलाएं, चलो दीप वहां जलाएं, जहां अभी अंधेरा है, जहां अभी अंधेरा है। तो मन के किस कोने में अंधेरा छुपा हो, अंतःकरण के किसी भाग में मलिनता हो, Sadguru के ज्ञान की किरणें, swarveda के ज्ञान की किरणें उस अंधेरे को दूर करने में सक्षम है। पृथ्वी पर अशुद्ध से अशुद्ध स्थान के जल को, पृथ्वी पर अशुद्ध से अशुद्ध स्थान के जल को सूर्य की किरणें क्षण मात्र में शुद्ध बना लेती हैं, अपने जैसा बना लेती हैं। अग्नि का काम है पवित्र करना, शुद्ध करना, परिमार्जित करना। हमारे अंतःकरण में, हमारे मन में, बुद्धि में, चित्त में, अहंकार में कैसा भी अंधेरा छाया हो, कैसी भी मलिनता हो, Sadguru के ज्ञान की किरणें, swarveda का प्रभाव हमारे मन की मलिनता को दूर करने में समर्थ है।
कोई शिष्य हताशा में न रहे, कोई शिष्य हताशा, निराशा, कुंठा अवसाद में न रहे। मुझसे नहीं होगा ऐसा नहीं कहे, कैसा भी अंधेरा हो, जीवन हतोत्साही न बने। कोई हताशा, निराशा, कुंठा, अवसाद हमें घेर न ले। जीवन आनंददायी बने, क्योंकि परमात्मा आनंद से परिपूर्ण है। जीवन आनंददायी बने, कोई हीन भावना न आए, कोई अयोगी विचार न आए, कोई अनुपयोगी विचार न आए। सबके भीतर वह शक्ति है, सबके भीतर वह आत्म तत्व है, और आत्मा के अंदर और आत्मा के अंदर अंतरात्मा रूप से परमात्मा स्थित है। तो सबके भीतर अनंत शक्ति का भंडार छिपा हुआ है। सेवा, सत्संग और sadhana के अभ्यास से क्रमशः जो हमारी शक्तियां हैं वह विकसित होती हैं। Swarved vihangam yoga के ज्ञान का आलोक है, Sadguru का अनुभव है, अनुभवों को ही अभिव्यक्ति है। अनंत ज्ञान का भंडार इसमें छिपा है। निज अनुभव वर्णन करूं, दिया ज्ञान प्रभु सोए, तेरा है तुझ मेरे करत समर्पण सोए। सदगुरुदेव क्या कहते हैं? ये मेरा स्वयं का अनुभव है जो प्रभु की कृपा से प्राप्त हुआ है। यह ज्ञान प्रभु को ही समर्पित है। ज्ञान नित्य है, जिस प्रकार परमात्मा नित्य है, महापुरुष उसे प्रकट करते हैं, जो गुप्त है उसे प्रकट करते हैं। ज्ञान नहीं है ऐसा नहीं है, सूर्य नहीं है ऐसा नहीं है, बादलों ने घेर रखा है। ज्ञान नित्य है, जिस प्रकार परमात्मा नित्य है, महापुरुष उसे प्रकट करते हैं। ज्ञान नहीं है ऐसा नहीं, जो गुप्त है महापुरुष उसको अपनी sadhana के द्वारा प्रकट करते हैं। महाप्रभु अनंत दयामय, उनसे तो ही मिलाऊंगा। महाप्रभु अनंत दयामय, उनसे तो ही मिलाऊंगा। कहें सदा फल, कहें सदा फल, परमानंदा आवागमन मिटाऊंगा, आवागमन मिटाऊंगा।
दुखों से सर्वथा निवृत्त करा दूंगा, स्वयं में स्थित करा दूंगा। उस महान सत्ता ने स्वयं उस परम आनंद का अनुभव किया। जो इस पथ पर चलेगा उसे भी अनंत आनंद एवं शांति का अनुभव होगा। दुख नहीं चाहिए। हम सभी स्वभावतः आनंद चाहते हैं, शांति चाहते हैं, क्योंकि परमात्मा आनंद स्वरूप है, शांति स्वरूप है। परमात्मा में दुख नहीं है, अशांति नहीं है। समाधि में दुख है, गाढ़ी नींद में कोई दुख है, मैं तू यह वह, कोई इच्छाएं, कोई कामनाएं, कोई वासनाएं, कोई विचार, गाढ़ी नींद में सुसुप्ति में कोई अनुभव है? मैं तू यह वह, कोई कामना, कोई इच्छा, कोई विचार, कोई क्रिया, सुसुप्ति में गाढ़ी नींद में कोई दुख है, कोई पीड़ा है, कोई कष्ट है? जब इंद्रियों का संचालक मन ही निश्चेष्ट हो गया, सुसुप्ति में किसी पीड़ा का अनुभव नहीं, किसी दुख का अनुभव नहीं। ऋषि कहते हैं समाधि सुसुप्ति मोक्षेषु ब्रह्मरूपता। सुसुप्ति में दुख है, सुसुप्ति में दुख नहीं है। समाधि में दुख है, समाधि में दुख नहीं है। मोक्ष में दुख है, मोक्ष में दुख नहीं है। परमात्मा में दुख है, परमात्मा में दुख नहीं है, छू नहीं सकता उसको। बंधन है वहां दुख है, और एक एक बंधन है न जाने कितनी रस्सियों से बांधा है स्वयं को। स्वयं हमने अपना जाला बुना है, मकड़ी अपना जाला खुद बुनती है और उसी में फंस जाती है। बंधन का कारण अज्ञान है, मिथ्या ज्ञान है, झूठ है, असत्य है, स्वयं बुना है।
कौन हूं मैं, कौन हूं मैं, कहां से आया, क्या कर रहा और जाना कहां है। एक श्रेष्ठ विचारक इन्हीं विचारों के साथ आगे बढ़ता है। श्रेष्ठ विचारों की शक्ति से, कल्याणकारी विचारों की शक्ति से उसका अध्यात्म पथ निरंतर गतिमान रहता है। कर विचार मैं कौन हूँ, ब्रह्म को जगदाधार, कैसे जग उत्पन्न है, लीन कौन विधि पार, कौन सत्य कर्तव्य है, दुख सुख कैसे होए, बद्ध मुक्त के ही भांति सो, ग्रहण करो सत सोए। समाधान अध्यात्म है, ब्रह्म विद्या है, Swarveda की धारा है। क्रमशः हम इसका अनुभव करते हैं। हरिहर समाया हरियालियों में, वही झूमता है झुकी डालियों में, पहाड़ों सागर पर उसी के हैं जलवे, वही है गरजता घटा कालियों में। जिस तरह अग्नि का शोला, जिस तरह अग्नि का शोला संग में मौजूद है, उस तरह परमात्मा हर रंग में मौजूद है, हर रंग में मौजूद। उपनिषद में ऋषि कहते हैं, ईशावास्यमिदं सर्वं यत किंच जगत्याम जगत, तेन त्यक्तेन भुंजीथा मा गृधः कस्य सिद्धनम। सब कुछ ईश्वर से व्याप्त करने योग्य है। कण कण में नहीं, कण कण ही है वह, इससे भिन्न कुछ और नहीं, क्योंकि वह सृष्टि का निमित्त कारण है। सृष्टि के कारण तीन हैं, प्रकृति, ब्रह्म और जीव। उपादान साधार से निमित्त योनि है शिव।
तो सृष्टि के कारण तीन हैं, एक निमित्त कारण, एक उपादान कारण, एक साधारण कारण। प्रयोजन मात्र दो है। कारण तो तीन है सृष्टि के, निमित्त कारण ईश्वर है, उपादान कारण प्रकृति है, साधारण कारण समस्त जीवात्माएं हैं। लेकिन प्रयोजन मात्र दो है। प्रकाश क्रिया स्थितिशीलम भूतेन्द्रियात्मकम भोगापवर्गार्थम दृश्यम। प्रकाश क्रिया स्थिति स्वरूप वाला जो जगत है वह क्या है? वह जीव के भोग और अपवर्ग का साधन है। हमारी शक्ति सीमित है, हम आंखों से देखते हैं, कानों से शब्दों का श्रवण, जिह्वा से रस लेते हैं, नासिका में घ्राण शक्ति है, त्वचा जो सिर के शीर्ष भाग से लेकर पैर के तलवे तक है, संपूर्ण में आच्छादित है त्वचा, जिससे स्पर्श का अनुभव होता है। गीता में योगीराज कहते हैं, श्रोत्रम चक्षु स्पर्शनम च रसनम घ्राणमेव च अधिष्ठाय मनश्चायम विषयानुपसेवते।